राष्ट्रोन्नति के पथ पर नित्य प्रेरणा। एक दिन, एक पृष्ठ, एक विचार। श्री गुरुजी समग्र बारह खंडों का संक्षिप्त रूप। भारतीय विचार साधना पुणे द्वारा प्रकाशित किया गया है। मैं डॉक्टर श्रीमती स्वाति सदानंद गोडबोले इन विचारों के एक पृष्ठ को प्रतिदिन वाचन के माध्यम से आप तक पहुँचाने का प्रयास कर रही हूँ। यह प्रकाशित विचार हमें प्रतिदिन प्रेरणा देते रहेंगे। आज दिनांक 5 अगस्त का विचार। मूले कुठारः। एक यथार्थ भक्त परमेश्वर से कहता है, हे भगवान, मैं तेरी पूजा कैसे करूँगा? पुष्प, चंदन तथा जल सब तेरे ही तो हैं। तू ही तो उस दीपक की दीप्ति है जिससे मैं तेरी आरती करता हूँ। सब कुछ तेरा ही है। जो कुछ तूने मुझे दिया है उसको ही तेरे चरणों में अर्पित कर तेरा दीनतम सेवक बने रहने के अतिरिक्त मेरे पास और रास्ता ही क्या है। प्राचीन काल से ही अपने समाज को ईश्वर का जीवंत स्वरूप वर्णित किया गया है। हमें भी उस स्वरूप को अपना इष्ट देवता स्वीकार करना चाहिए तथा अपने ऋणभार से मुक्ति के लिए जीवन भर उसकी सेवा करने का निश्चय करना चाहिए। सेवा के अनेक तथा विभिन्न प्रकार संभव है। भूखे को भोजन देना, अज्ञानी को ज्ञान देना, रोगी को औषधि देना, ये सब सेवा के प्रकार है। अर्थात यथार्थ सेवा से तात्पर्य है कि जिसकी सेवा करना है उसमें जो कमी है उसे दूर करना। आज हमारा समाज अज्ञानता, गरीबी, छुआछूत, अनैतिकता आदि का एक अति पीड़ादायी चित्र प्रस्तुत करता है। हम उन अनेक प्रयासों को भी देखते हैं जो इन कमियों को दूर करने के लिए व्यक्तियों द्वारा सदुद्देश्य से किए जा रहे हैं। यह स्वाभाविक भी है कि हम में उनके प्रति सद्भावना उत्पन्न हो, परंतु प्रश्न यह है कि क्या हम इन प्रयासों को सेवा का वही सही प्रकार कह सकते हैं जिसकी हमारे समाज को आज अतीव आवश्यकता है? क्या वे हमारे समाज का अंततः स्थायी कल्याण कर सकेंगे? शरीर पर एक के बाद एक उठते हुए फोड़े का उपचार एवं मलम पट्टी करना व्यर्थ होगा जब रक्त ही दूषित हो गया हो। जब मूल कारण का उपचार किया जाएगा तभी व्याधि दूर होगी।
इन परिस्थितियों में स्पष्टतः समाज की सेवा का सर्वोत्तम प्रकार यही है कि राष्ट्रीय चेतना एवं एकत्व के अभाव के मूलभूत रोग को दूर किया जाए और एक सशक्त, सुसंगठित, आत्मचेतना पूर्ण तथा आत्मनिर्भर राष्ट्र जीवन निर्माण किया जाए। हमारी स्वतंत्रता उसी अवस्था में सुदृढ़ एवं सुरक्षित रह सकती है। जड़ों के प्रति दुर्लक्ष्य करते हुए केवल फलों का आनंद लेते रहने की आशा करना व्यर्थ होगा। इसमें संदेह नहीं कि रोग से दूषित होने पर भी वृक्ष कुछ समय तक फल देता है, परंतु वे फल अस्वास्थ्यकर, शुष्क तथा स्वाद रहित होंगे और ऐसा ही है विभिन्न प्रकार के रोगों को प्रकट करता हुआ स्वतंत्रता का फल जो आज हमें प्राप्त है। कारण यह है कि राष्ट्रीय जड़ें हमारे समाज के मस्तिष्क एवं हृदय में गहराई तक प्रवेश नहीं कर सकी है। यदि हम जड़ों के प्रति दुर्लक्ष्य करते चले जाएंगे तो कुछ समय के पश्चात ये फल भी अदृश्य हो जाएंगे और वृक्ष का सूखा और नंगा तना मात्र ही खड़ा दिखाई देगा। यदि हम जड़ों की चिंता करेंगे तो फल की चिंता करने की आवश्यकता नहीं। फलों को बाहर से उधार लेकर उन्हें वृक्ष पर चिपकाने की आवश्यकता नहीं है। इसलिए हमें अपने राष्ट्रीय जड़ों को गहरे तक ले जाने का प्रयत्न करना चाहिए, ताकि हम संसार के सभी तूफानों में स्वतंत्र एवं सीधे खड़े रह सके। जीवन के इन संघर्षों में दुख कष्ट के दावानल में, जीवन के इन संघर्षों में दुख कष्ट के दावानल में तिल तिल कर तन जले न क्यों पर, तिल तिल कर तन जले न क्यों पर, होठों पर मुस्कान चाहिए, होठों पर मुस्कान चाहिए। भारत माता की जय, वंदे मातरम।